नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ हाल ही में एक बहुत ही मेजर डेवलपमेंट हुई है। रशिया ने अपनी तरफ से एक मेजर ऑफर दिया है इंडिया को। रशिया ने यह कहा है कि क्यों ना भारत और रूस के नागरिक एक दूसरे के कंट्रीज में फ्रीली ट्रैवल कर पाए, वीजा की आवश्यकता ही ना हो। सीधा रूस का नागरिक दिखाए कि यह है पासपोर्ट, मैं रशिया का सिटीजन हूँ, इंडिया का जो नागरिक है वो दिखाए कि मैं इंडियन सिटीजन हूँ, और वो आराम से ट्रैवल कर सकते हैं। वीज़ा रिक्वायरमेंट को ख़त्म ही कर देते हैं, एक वीज़ा फ्री रजीम एस्टैब्लिश करते हैं। Now again यहाँ पे जो आर्टिकल्स है, हो सकता है कि यहाँ पे लिखा हो कि रशिया ने इंडिया को ऑफर किया है वीज़ा फ्री रजीम। इसका सिर्फ मतलब ये नहीं है कि हमें वीज़ा नहीं देना होगा, इसका मतलब ये भी है कि हम भी अपना कंट्री रशियंस के लिए ओपन करेंगे, वहाँ के लोग भी बिना वीज़ा के इंडिया में एंट्री कर पाएंगे। और मैंने इस टॉपिक से रिलेटेड ना आज से ग्यारह दिन पहले वाईफाई स्टडी टू पॉइंट ओ पर एक वीडियो करी थी अपलोड। जी हाँ, मेरी बहुत सारी वीडियोज़ वहाँ पर भी आती है और उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आने वाले समय में आप देखोगे रशिया एक क्रिटिकल रोल निभाएगा इंडिया के पासपोर्ट को स्ट्रॉन्ग करने में। जिस तरीके का एग्जाम्पल ये इंडियंस के लिए सेट करेंगे ना, रशिया के बाद आप देखोगे लाइन लग जाएगी कई कंट्रीज की जो इंडियंस को वीजा free entry देने वाले हैं। और ऐसा नहीं है कि इसका आइडिया ना रशिया को सडनली आया है कि चलो इंडिया के साथ ये सब करते हैं। व्लादिमीर पुतिन ने ना दो हज़ार बाईस में ये ऑफर दिया था मोदी जी को। पुतिन ने उस वक्त भी कहा था कि एक visa free travel regime establish करते हैं इंडिया रशिया के बीच में। उस वक्त ज़्यादातर इंडियंस को यकीन था नहीं कि इस पर ऑन ग्राउंड कुछ ज़्यादा काम भी होगा, क्या रशिया प्रॉपर इसका एक फॉर्मल ऑफर इंडिया को देगा या फिर ये बस प्रेसिडेंट की एक स्टेटमेंट थी। मगर अब साफ लग रहा है पुतिन उस टाइम सीरियस थे, ये जेन्युइनली चाहते हैं कि इंडिया रशिया के बीच में वीज़ा बिल्कुल ख़त्म हो जाए। ऑलरेडी वैसे मैं आपको ये बता दूं, रशिया ने एक उपहार इंडिया को ये दिया है कि इंडियंस को जो अभी के लिए वीज़ा चाहिए ना, उसके लिए काउंसलेट या फिर एम्बेसी के धक्के खाने की आवश्यकता नहीं है, सीधा ऑनलाइन वेबसाइट से ये वीज़ा ले सकते हैं। ई वीज़ा की फैसिलिटी इंडियंस के लिए एक्टिवेट हो चुकी है, अगस्त एक से ही एक्टिवेट हो गई थी। अब उसके बियॉन्ड जाने की बात चल रही है कि वीज़ा को बिल्कुल ही ख़त्म ही कर दो। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ के रशिया ये सब क्यों कर रहा है, बाकी कंट्रीज के साथ रशिया का क्या रिजीम है और इंडियंस को स्पेशली मैं कहूंगा गोवा को इससे इनॉर्मस बेनिफिट कैसे मिल सकता है। डिस्कस करेंगे टॉपिक इन डेप्थ। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में बीसीसीआई के जो रेवेन्यू का डेटा है ये सामने आया, इसमें यह बताया गया कि पाँच साल में दो हज़ार सत्रह से लेकर दो हज़ार इक्कीस बाईस के आसपास बीसीसीआई ने कितने बिलियन डॉलर का सरप्लस कमा लिया है। नंबर देखकर दुनिया शॉक्ड हो गई थी कि बीसीसीआई इतने शॉर्ट स्पैन में इतनी कमाई कर लेता है। इस पर बहुत सारे आर्टिकल छपे, रिपोर्ट छपी। बताइए यहाँ पर कि बीसीसीआई ने कितना सरप्लस कमा लिया था इस टाइम फ्रेम में। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, दस बिलियन, डेढ़ बिलियन, बीस बिलियन या फिर ढाई बिलियन। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के अंत में। नवाज से कुछ महीने पहले ना इंडिया को एक सैड न्यूज़ मिली थी। सैड न्यूज़ ये थी कि यूरोप का एक देश है सर्बिया। यहाँ पे आप देख पाओगे ये देश आपको दिख जाएगा सर्बिया, इंडिया के लिए बड़ा फ्रेंडली कंट्री है।
कई सालों तक ना इन्होंने इंडिया के लिए वीज़ा फ्री रजीम रखा। इन्होंने ये कहा कि इंडियंस आए, अपना पासपोर्ट दिखाएं, एंट्री फ्री, कोई वीज़ा की आवश्यकता नहीं है। अब इंडियंस ने ना सर्बिया की इस दोस्ती का <laughs> ऐसा गलत फायदा उठाया, आई मीन सबने नहीं, ऑब्वियसली सबने नहीं, मगर कुछ लोग क्या करते थे कि सर्बिया जाते थे बिना वीज़ा के, उसके बाद कहीं से बॉर्डर क्रॉस करके यूरोप में घुस जाते थे और यूरोप में ना इस तरीके से बहुत सारी माइग्रेशन इंडिया की साइड से बढ़ती जा रही थी। बाकी कंट्रीज़ ने सर्बिया को बोला कि जी अपना जो ये वीज़ा फ्री रजीम है इंडिया के साथ, इसके बारे में विचार करिए। और अंत में आकर ना सर्बिया ने वीज़ा फ्री ट्रैवल इंडियंस के लिए बैन कर दिया, कहा कि नहीं जी आप वापस वीज़ा वाले जो रजीम है उस पर आ जाओ, आपको वीज़ा चाहिए होगा तभी हमारे देश में आपको एंट्री मिलेगी। ये सैड था, ये सैड न्यूज़ थी। और इससे ऑब्वियसली इंडियन पासपोर्ट जो धीरे धीरे स्ट्रांग हो रहा है, इसकी स्ट्रेंथ भी थोड़ी कमज़ोर हो गई थी। क्योंकि मैं आपको ये बता दूं, जो हैनले पासपोर्ट इंडेक्स होता है ना, आपने देखा होगा पासपोर्ट इंडेक्स आया है, इंडिया की जो नई रैंक है वो इतनी है। तो इन पासपोर्ट इंडेक्सेस में जो इंडिया की रैंक है ये डिपेंड करती है इस बात पर कि कितने देश है दुनिया में जो इंडियंस को बिना वीजा के एंट्री देने में राजी हो जाते हैं। तो रशिया का जो ये ऑफर है ना, ये इसलिए बहुत बड़ा है क्योंकि सर्बिया जैसा फ्रेंडली कंट्री इसने कहा कि माफ कर दो, हमसे ना हो पाएगा। रशिया कह रहा है हमसे हो पाएगा। रशिया ने देखिए रिसेंटली कई कंट्रीज को कहा है, चाहे चाइना हो चाहे ईरान हो, वीज़ा फ्री रेसिप्रोकल अरेंजमेंट करते हैं। आप हमारे लोगों के लिए वीज़ा की रिक्वायरमेंट हटा दो, हम आपके लिए भी ऐसा ही करेंगे। और यहाँ पे आप लोग देख पाओगे लिखा है, ये रशिया की जो न्यूज़ एजेंसी है उसका आर्टिकल है कि रशिया ने reciprocal visa free group tour कर दिया है एक्टिव चाइना ईरान के साथ। ना रशिया भी बहुत चालाक है, रशिया ने ये बात बोल दी है कि वीज़ा फ्री ना अकेले आदमी के लिए नहीं होगा, क्योंकि रिस्क सबसे बड़ा यही होता है कि मान लो एक आदमी है, उसका प्लान ये है कि एक बार रशिया का वीज़ा ले लूँ, रशिया में एंट्री कर लूँ, उसके बाद गायब हो जाऊंगा। दुनिया का सबसे बड़ा देश है, किसी गांव में चला गया, कहीं चला गया, नकली जो डॉक्यूमेंट है ये बना लिए, कौन ढूंढने के लिए मुझको आएगा। तो रशिया को इस बात का डर है कि इस तरीके से कई लोग हमारे यहाँ रहना स्टार्ट ना कर दे। तो इसलिए रशिया ने ना ईरान, चाइना, इवन इंडिया को भी यही ऑफर दिया है कि जो लोग ग्रुप में आएंगे, एटलीस्ट जो पांच लोगों के ग्रुप में आएंगे, क्योंकि पांच लोगों पर इकट्ठा वो नजर रख सकते हैं और पांच लोगों में ज़्यादातर ना सेवेंटी टू सिक्सटी परसेंट फैमिलीज ही होंगी। तो लोग जब इकट्ठा आएंगे तो उस केस में इलीगल तरीके से रुकने वाले लोगों की जो पॉसिबिलिटी है ये भी कम हो जाती है। और ऐसा नहीं है कि ये खतरा सिर्फ रशिया को है। इंडियन केस में मैं आपको बता दूं, अभी रिसेंटली न्यूज़ सामने आई थी, एक रशियन आदमी था, वो इंडिया में नकली आधार बनाकर रह रहा था कई सालों तक। इधर आप देख पाओगे ये है देश की तरक्की, बिहार के नालंदा में फेक आधार के साथ एक रशियन पकड़ा गया था। ऑफकोर्स ये रेयर केस है, इंडियन ज़्यादा ही यहाँ पे आपको मिलेंगे, रशियन कम मिलेंगे, मगर दोनों साइड्स के लिए अच्छा होगा कि अगर ग्रुप में लोग जाते हैं इंडिया से रशिया में, रशिया से इंडिया में आते हैं, ग्रुप के लिए वीज़ा फ्री कर दिया जाए। अब यहाँ पे आप एक क्वेश्चन यही पूछ सकते हैं कि मोस्ट प्रॉब्ली ज़्यादा इंडियन रशिया में जाएंगे, ज़्यादा रशियन इंडिया में तो आने वाले हैं नहीं, तो इन दी एंड इससे फ़ायदा रशिया को ही होगा ना।
देखिए ऑब्वियसली ज़्यादा इंडियन सिंस हमारी आबादी भी ज़्यादा है, अगर ऐसा रजीम स्थापित हो जाता है तो बिल्कुल छुट्टियों में कई लोग रशिया जाना पसंद करेंगे। बट यहाँ पे ना एक बात नोट करने वाली ये है कि इंडियंस के लिए भी रिसेंटली एक काफ़ी चिंताजनक ट्रेंड सामने आया है। बहुत सारे रशियंस हैं जो प्राइमरली गोवा में जाते हैं छुट्टियां मनाने के लिए। अब पिछले कुछ सालों में हमने ये नोटिस किया है कि जो अमीर रशियंस जो एक टाइम पर गोवा जाते रहे छुट्टियां मनाने के लिए, यहाँ पर पैसे खर्चते थे, ये अब गोवा ना जाकर दुबई जा रहे हैं, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में जा रहे हैं। रीज़न इसका यही है, यूएई का जो वीज़ा है आराम से मिल जाता है। ऑब्वियसली उसके अलावा एक एस्पेक्ट ये भी है कि यूएई में सुविधाएं ज़रा अच्छी है, इंफ्रास्ट्रक्चर ज़रा बेहतर है। तो अगर हमको यूएई के साथ कंपटीशन करना है, हम भी चाहते हैं कि बहुत सारे जो अमीर रशियन टूरिस्ट हैं ये गोवा में आए, हमारी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूशन करे, तो उसके लिए रशियंस को भी अगर हम वीज़ा फ्री ट्रैवल देते हैं तो गोवा का, गोवन इकोनॉमी को काफ़ी बेनिफिट होगा। बाकी देखिए लॉन्ग टर्म में पॉसिबिलिटीज ओपन है, हम इंडिया की बाकी स्टेट्स का जो टूरिज्म है ये प्रमोट कर सकते हैं रशिया में। रशियंस मैं कहूँगा इंडियन कल्चर, इंडियन हिस्ट्री के बारे में काफ़ी ओपन माइंडेड रहते हैं, उतना रेसिज्म नहीं मिलता रशियंस में जितना आप कह सकते हैं वेस्टर्न यूरोप या फिर इवन अमेरिकन्स के दिमाग में आपको मिलेगा। अब देखो वैसे रेसिज्म कहीं भी मिल सकता है, बट ऑन एन एवरेज मैं कहूँगा कि रशिया के लोग उतने रेसिस्ट नहीं होंगे जितने बाकी कंट्रीज़ के लोग आपको मिलेंगे। तो अगर इंडिया की जो बाकी स्टेट्स हैं उनका भी टूरिज्म हम प्रमोट करें रशिया में तो बिल्कुल कोई बड़ी बात नहीं होगी कि बहुत सारी जो हमारी और स्टेट्स है वहाँ पर भी रशियन आना स्टार्ट कर दे और इससे दोनों कंट्रीज को ही लॉन्ग टर्म में बेनिफिट होगा। तो अभी रशिया की तरफ से ये ऑफर आ चुका है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगली बार पुतिन जब इंडिया में आए या फिर पीएम मोदी रशिया में जाए या फिर कोई और इंपॉर्टेंट मीटिंग हो, उस टाइम ये कोई बड़ी बात नहीं है अनाउंसमेंट आ जाए कि वीज़ा फ्री रजीम अब एस्टैब्लिश कर दिया जा चुका है। अगर ये ईरान के साथ कर सकते हैं तो इंडिया के साथ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। नाउ फाइनली वापस आते हैं क्वेश्चन की तरफ कि बीसीसीआई ने कितना सरप्लस कमाया था इस टाइम फ्रेम में। सही उत्तर है 1.5 बिलियन यूएस डॉलर्स। एक बहुत ही बड़ा अमाउंट होता है। दुनिया में बहुत ही कम स्पोर्टिंग बॉडीज हैं जो इतने कम अंतराल में पाँच साल में 1.5 बिलियन डॉलर्स अर्न कर लेती है। अब बाकी बात वही आती है, घूम फिर के कल को जब हमारे यहाँ क्रिकेट मैच हो रहा होगा, अचानक से बारिश आ जाएगी तो पानी सुखाने के लिए एशियन पेंट्स की बाल्टी और एक स्पंज ही दिखेगा, कुछ वहाँ पे तरक्की नहीं होने वाली। बट एटलीस्ट ये जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स है ये सरप्लस में तो आ ही चुका है। और हाँ, आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी, unacademy ने एक मैसिव स्केल एक्टिवेट कर दी है 15 अगस्त के लिए। तो अभी ये क्या होगा, 13 अगस्त से लेकर 16 अगस्त तक unacademy के जो upsc कोर्सेज हैं इनके प्राइस गिर दिए जा चुके हैं। There has been a huge price drop. तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक। लेट्स से अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, अगर आपके पास अभी टाइम है 2-3 साल का, आप आराम से कुछ साल वेट करके upsc एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं unacademy का कॉम्बो कोर्स। यहाँ पे इस कोर्स में आपके upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी करवाई जाएगी विद unacademy क्वालिटी कोर्सेज। और सिंस आप आइकॉनिक कॉम्बो परचेज करेंगे, यहाँ पे आपको एक मेंटर भी मिलेगा जो इंश्योर करेगा कि इस कोर्स को खरीद के आप बैठ ना जाएं, इस कोर्स को आप प्रॉपरली फॉलो भी करें विद डिसिप्लिन। तो जो 36 मंथ का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। प्राइसेस काफी गिर चुके हैं, you will get a lot of discount, so use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.